नमस्कार दोस्तों, आज आपका फिर से स्वागत है GRY2India YouTube channel पर। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड जो आज अपना टॉपिक रहेगा राजस्थान के लोक संत एवं संप्रदाय से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलो exam base very important MCQ series का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, तेरापंथी संप्रदाय किस धर्म से जुड़ा है? तो ध्यान रखें, तेरापंथी संप्रदाय किस धर्म से जुड़ा हुआ है दोस्तों? तो ये जुड़ा हुआ है जैन धर्म से। सही आंसर आएगा यहाँ पे फर्स्ट। ध्यान रखें यहाँ पे तेरापंथी, तेरापंथ का अत्यधिक प्रभाव, ध्यान रखना आपको यहाँ पे एक वेरी इंपॉर्टेंट, तेरापंथी का जो अत्यधिक प्रभाव है ये कहाँ पे पड़ा, अत्यधिक प्रभाव रहा, तो अत्यधिक प्रभाव जो रहा था मेवाड़ के, ध्यान रखना आपको यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, मेवाड़ के राजनगर व केलवा, यहाँ पे अत्यधिक प्रभाव रहा था तेरापंथी का। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से, दादू पंथ की मुख्य गद्दी कहाँ है? बताइए जल्दी से, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये जो है कहाँ पे है? यहाँ पे सही आंसर आएगा नारायणा। सही आंसर यहाँ पे थर्ड नंबर ऑप्शन रहेगा नारायणा, जो ये कहाँ पे है? यहाँ पे जयपुर में। कहाँ पे? जयपुर में। तो सही आंसर रहेगा यहाँ पे थर्ड नंबर। नेक्स्ट, संत जामोजी का जन्म स्थान कौन से जिले में हुआ? तो संत जामोजी का जो जन्म स्थान है कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था अपने नागौर में। सही आंसर रहेगा यहाँ पे फर्स्ट। ध्यान रखें यहाँ पे, तो जामोजी की जो मृत्यु है, जामोजी का जन्म हो गया, जामोजी की जो मृत्यु है ये भी आपको यहाँ पे ध्यान होना चाहिए। तो वेरी इंपॉर्टेंट, मुकाम, मुकाम कहाँ है? मुकाम तालवा, ध्यान रखना आपको, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नौका बीकानेर, कहाँ पे? बीकानेर। तो यहाँ पे इनके पिता का नाम और माता का नाम पता होना चाहिए। जम्बोजी के माता का नाम, जम्बोजी के माता का जो नाम था हंसा देवी। क्या नाम था? Hansa Devi. Very important question, Hansa Devi. और ध्यान रखना है जम्बोजी के पिता का जो नाम था वो क्या था? लोहट जी। क्या नाम था? लोहट जी। तो ये जो जम्बोजी के पिता का नाम था। तो ये जो है यहाँ पे संत जम्बोजी का जन्म नागौर में हुआ था। तो नागौर में कहाँ पे हुआ ये ध्यान रखें, पीपासर गांव में। नागौर में कहाँ पर? पीपासर गांव। गांव का नाम याद रखें, पीपासर गांव।
चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक और विष्णु का अवतार, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है विष्णु का अवतार, ये भी ध्यान रखें। विष्णु का अवतार किसे माना जाता है? विष्णु का अवतार जम्बू जी को माना जाता है, ध्यान रखना है यहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट है। Next fourth number, fourth number question क्या कह रहा है? राम स्नेही संप्रदाय की प्रधान पीठ। बताइए राम स्नेही संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ पर है? तो ये है शाहपुरा। कहाँ पे है? शाहपुरा में। सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पे? सेकंड, शाहपुरा। शाहपुरा कहाँ पे? भीलवाड़ा में। कहाँ पे? भीलवाड़ा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखें दोस्तों। चैनल को लाइक कर दीजिए, जुड़े रहे अपने चैनल के साथ। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज चल रही है। नेक्स्ट फाइव नंबर बताइए जल्दी से। रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक, रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक था, प्रवर्तक रसिक संप्रदाय का कौन था? अग्रदास। सही आंसर यहाँ पे रहेगा सेकंड दोस्तों। प्रवर्तक कौन था? अग्रदास। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चैनल को लाइक कर दीजिए। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सिक्स नंबर, सुमेलित कीजिए संप्रदाय और प्रमुख पीठ और गति। तो यहाँ पे आपको संप्रदाय और प्रमुख पीठ की गति को यहाँ पे आपको बताना है, कौन सा ऑप्शन किससे रिलेटेड है। सही आंसर बताइए जल्दी से। तो देखिए नवल संप्रदाय, नवल संप्रदाय जो है वो कहाँ पे है दोस्तों? वो है यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो दे रखा है ए का जो कई क्या आंसर होगा? नवल संप्रदाय, सॉरी गुदड़ संप्रदाय। गुदड़ संप्रदाय जो है कहाँ पे है? ये है अपने दांतवाड़ा भीलवाड़ा में। सही आंसर आएगा इसका सेकंड। फिर नवल संप्रदाय है वो है जोधपुर में। नवल संप्रदाय कहाँ पे है? जोधपुर में। और चरणदासी संप्रदाय ध्यान रखना दोस्तों, चरणदासी है यहाँ पे दिल्ली में, और अलकिया संप्रदाय जो है वो है बीकानेर। ओके दोस्तों, तो यहाँ नवल संप्रदाय जोधपुर, चरणदासी संप्रदाय दिल्ली और अलकिया संप्रदाय बीकानेर और गुदड़ संप्रदाय दांतवाड़ा, दांत दाताड़ा भीलवाड़ा में। तो ये ऑप्शन रहेगा, तो अपना ऑप्शन रहेगा टू वन थ्री फोर, मतलब इक्कीस और चौंतीस। सही आंसर रहेगा यहाँ पे A second number answer right है। नेक्स्ट सेवन नंबर क्वेश्चन बताइए जल्दी से। नागौर किस सूफी संत की दरगाह के लिए प्रसिद्ध है? तो नागौर जो सूफी संत जो है वो किसके लिए प्रसिद्ध है दरगाह? तो वो है हमीदुद्दीन। सही आंसर यहाँ पे फर्स्ट। ध्यान रखें, संत शेख हमीदुद्दीन नागौरी ने कौन से कौन से नागौर में किस सूफी संत? तो ध्यान रखना है संत शेख हमीदुद्दीन, ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट। और हमीदुद्दीन की जो मृत्यु हुई थी, इसकी जो मृत्यु है कौन से सन में हुई थी, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए यहाँ पे बारह सौ चौहत्तर ईस्वी में।
इनकी मृत्यु हुई थी। सन ध्यान रखना है बारह सौ चौहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक है। पुष्टि मार्ग के जो प्रवर्तक है वो कौन है और पुष्टि शब्द का अर्थ क्या है वो भी यहाँ पे ध्यान रखें। पुष्टि मार्ग में यहाँ पे पुष्टि का क्या अर्थ होता है वो भी पता होना चाहिए दोस्तों। इस शब्द का अर्थ होता है भगवान की कृपा। ध्यान रखें, भगवान की कृपा। ओके दोस्तों, ये चीज यहाँ पे ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक किसे कहा गया तो ये है वल्लभाचार्य। सही आंसर रहेगा यहाँ पे फोर्थ नंबर। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। नेक्स्ट, सलेमाबाद प्रसिद्ध है। सलेमाबाद किस लिए प्रसिद्ध है ये? तो ये है निर्वाक पीठ के लिए। ध्यान रखना यहाँ पे फोर्थ नंबर ऑप्शन राइट रहेगा। निर्वाक पीठ के लिए, निर्वाक पीठ के लिए सलेमाबाद जो है प्रसिद्ध है। और सलेमाबाद ये कहाँ पे है दोस्तों? ये है अजमेर में। कहाँ पे? अजमेर। अजमेर याद रखें दोस्तों, यहाँ पे अजमेर में। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन संख्या टेन, सन्यासियों के लिए, सन्यासियों के सुल्तान उपनाम से किसे जाना जाता है? बताइए यहाँ पे किसे जाना जाता है? तो वो है यहाँ पे सही आंसर रहेगा थर्ड, हमीदुद्दीन नागौरी को। किसे? हमीदुद्दीन नागौरी को। ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट, हमीदुद्दीन नागौरी को उपनाम से जाना जाता है सन्यासियों के सुल्तान। राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है। वल्लभ संप्रदाय का जो प्रमुख धार्मिक स्थल है वो कौन सा है? जो पुष्टि मार्ग जो था, याद रखे वल्लभ संप्रदाय का। तो यहाँ पे ये जो धार्मिक स्थल कहाँ पे है वो पूछा गया, तो वो है नाथद्वारा में। कहाँ पे? नाथद्वारा में स्थित है। तो सही आंसर रहेगा यहाँ पे थर्ड नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या ट्वेल्व नंबर, जम्बोजी के अनुयायियों को कहा जाता है। तो जम्बोजी के जो अनुयायियों को क्या कहा जाता है? जम्बोजी के जो लोग होते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे अभी इसकी जम्बोजी से रिलेटेड कुछ पॉइंट हमने बता दिए थे। यहाँ पे ध्यान रखें जम्बोजी के अनुयायी को कहा जाता है विष्णोई। ध्यान रखें विष्णोई। तो विष्णोई जम्बोजी जो इसमें एक और मैंने पॉइंट जो अभी रख दिया था, अभी इसमें बात कर ले ट्वेंटी नाइन उपदेश। कितने उपदेश है? ट्वेंटी नाइन उपदेश है, ध्यान रखें। और एक सौ बीस शब्दों का संग्रह, ये भी चीज ध्यान रखें, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। ये एक सौ बीस शब्दों का संग्रह है जो है जम सागर में संग्रहित है। किसमें? ध्यान रखना यहाँ पे जम सागर में, सागर में संग्रहित है। Very important.
ओके दोस्तों, जमसागर। नेक्स्ट, राजस्थान में सेव को मनाने वाली रियासत कौन सी थी? तो सेव को मानने वाली जो रियासत है वो कौन सी थी, बताइए जल्दी से। तो वो है जोधपुर। सही आंसर यहाँ पे सेकंड। जहाँ दादू ने अपना अंतिम समय बिताया उस स्थान को क्या कहा जाता है? तो दादू ने जो अंतिम स्थान बिताया था वो नैरना, जो जयपुर में, नैरना जयपुर में। तो यहाँ पे उन्होंने अंतिम स्थान है जो बिताया था यहाँ पे। और दादूपंथी जो लोग हैं इसको एक ध्यान रखें, पवित्र स्थान मानते हैं। नैना को क्या मानते हैं? पवित्र स्थान मानते हैं। नेक्स्ट, संत भूरीबाई अलग का कार्य क्षेत्र था। तो संत जो भूरीबाई का अलग का कार्य क्षेत्र जो था, भूरीबाई जो भील द्वारा बनाई गई कुट्टी में साधना करती थी, तो ये जो है इसका सही आंसर रहेगा मेड़। तो कार्य क्षेत्र था कौन सा? मेवाड़। ध्यान रखें मेवाड़ जो है इसका कार्य क्षेत्र था। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे राइट रहेगा दोस्तों। तो ये भी पॉइंट याद रखना था, भूरीबाई माया भील द्वारा बनाई कुट्टी में साधना करती थी। कौन सी कुट्टी में साधना करती थी? माया भील। ध्यान रखना है, माया भील एक वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखें। माया भील द्वारा बनाई गई कुटी में साधना कौन करते थे? संत भूरीबाई अलग का जो कार्य क्षेत्र है वो है मेवाड़। और भूरीबाई के बारे में ये चीज ध्यान रखना है, माया भील। ओके, नेक्स्ट, अजमेर के ख्वाजा मोहिउद्दीन किस सूफी सिलसिले से संबंधित हैं? बताइए। तो ये सूफी जो है किस सिलसिले से संबंधित है? तो ये है चिश्ती। सही आंसर रहेगा यहाँ पे थर्ड नंबर। ध्यान रखना यहाँ पे very important third number option यहाँ पे राइट रहेगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन मिलान करना है दोस्तों, बताइए जल्दी से। सबसे पहला द्वारकाधीश। द्वारकाधीश जो है यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड सूची को सुमेलित करना, नीचे कोड की सहायता से। तो द्वारकाधीश जो है वो है काकरोली। कहाँ पे? Kakroli, fourth number option. Shrinath ji, Shrinath ji है वो नाथ द्वारा में, सही आंसर सेकंड रहेगा। मथुराधीश, मथुराधीश जो है वो है कोटा में, और लास्ट गोविंद देव वो है जयपुर में। तो यहाँ पे ऑप्शन मिला लेना दोस्तों, four two four two one और थ्री, फोर टू वन और थ्री, सही आंसर रहेगा इसका ए दोस्तों। लालनाथ जी, चौकनाथ जी और सवाईदास जी संत किस संप्रदाय से संबंधित है दोस्तों? यह है जसनाथी संप्रदाय से संबंधित। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे राइट रहेगा। तो यहाँ पे जसनाथी के बारे में आपको मैंने एक क्वेश्चन बताया था, अग्नि नृत्य। अग्नि नृत्य के बारे में ध्यान रखें, अग्नि नृत्य पॉइंट याद रखना, अग्नि नृत्य जसनाथी। ओके दोस्तों, चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक है। तेरह पंथ के जो प्रवर्तक है वो कौन है? वो है बीकन जी। सही आंसर यहाँ पे फोर्थ नंबर। तो तेरह पंथ के जो प्रवर्तक है वो है बीकन जी, ध्यान रखना है, very important question. Next twenty number बताइए, ट्वेंटी नंबर का सही आंसर दीजिए। दादू पंथ का अधिकांश साहित्य किस बोली में लिपिबद्ध है? तो दादू पंथ के जो साहित्य है वो कौन सी भाषा में? तो वो है ज़्यादातर वो है ढूंढाड़ी बोली। सही आंसर यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों। जो इनकी स्थानीय भाषा है ढूंढाड़ी में सिद्धांतों का प्रचार किया था इन्होंने, ढूंढाड़ी बोली यहाँ पे राइट है। तो दोस्तों, तो आशा करता हूँ कि आज का सेशन पसंद आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बहुत ही जल्द। तो धन्यवाद।